देखिए, मैं शुरुआत से english को लेके चल रहा हूँ, तो आप सीखते चलिए आसानी से। आज के इस video में हम यही बात करेंगे कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस किस तरीके से होते हैं। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस को आज हम अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करने वाले हैं, तो मैं आपको अच्छे तरीके से सिखा दूंगा ये टेंस। आपको करना कुछ नहीं है, video को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। अगर आप पूरा video देखते हैं तो आप present continuous, past perfect, sorry past perfect है, past perfect continuous tense को आसानी से आप सीख जाएंगे। चलिए video को स्टार्ट करते हैं और आपको हम बताते हैं कि past perfect continuous tense किस तरीके से होते हैं। सबसे पहले पास्ट में होता है भूत, और परफेक्ट कंटिन्यूअस का मतलब ये होता है कि समय के साथ मुख्य क्रिया जारी, ठीक है। परफेक्ट मीन्स वैसे आपको ये पता होगा कि परफेक्ट मीन्स होता है पूरा होना और कंटिन्यूअस का मतलब होता है जारी होना, यानी कि आ, समय के साथ मुख्य क्रिया का जारी होना ही आपको कहलाता है परफेक्ट कंटिन्यूअस, ठीक है। तो समय के साथ, यानी कि समय के साथ मुख्य क्रिया जारी है, समय चल रहा है और उसके साथ जो उसकी क्रिया है वो भी चल रही है, तो उसी को हम कहते हैं कि समय के साथ मुख्य क्रिया जारी। और टेंस मीन्स काल भी, काल होता है, आपको पता ही है। और जैसा कि मैं गो के एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाना चाहूँगा, यहाँ पे गो मीन्स होता है जाना, ये आपको पता होगा अच्छे तरीके से। तो जो इसकी हेल्पिंग वर्ब लगाई जाती है, यहाँ पे मुख्य रूप से देखा जाता है कि had, had plus not been going type की क्रिया लगाई जाती है। आपको यहाँ पे हैज़ हैव कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है। वाक्य एक वचन हो, बहुवचन हो, यानी कि सिंगुलर हो या फिर प्लूरल हो, तो आपको वहाँ पे हेल्पिंग वर्ब में हैड ही लगाना है। हैड प्लस नॉट हो तो नॉट बीन के पहले ही आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद बीन गोइंग ये साथ में ही रहेंगे, ठीक है ना। बीन गोइंग ये क्रिया दोनों साथ में रहती हैं। और इसका मतलब निकल के आ जाता है दो घंटे से दो बजे से इस वाक्य का जो पहचान होता है वो किया जाता है, ठीक है ना। तो दो घंटे से दो बजे से जा रहा था, इस टाइप से अगर वाक्य में है तो आपको ये समझ लेना है कि ये past perfect continuous tense है, क्योंकि आपको यहाँ पे समय भी मिल गया है और समय के साथ मुख्य क्रिया जारी है। समय ये मिला है दो घंटे से और जाना जा रहा था, ये मुख्य क्रिया इसकी जारी है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपको एक चीज़ और समझना होता है कि सिंस फार के साथ समय आपको लगाना होता है। सिंस फार के साथ इस क्रिया में समय होती है, यानी कि जैसे दो घंटे से, तो यहाँ पे आप करेंगे फार टू आवर्स, ठीक है ना। तो दो घंटे से अनिश्चित समय है, यानी कि जहाँ पे समय निश्चित ना हो वहाँ पे से के लिए आपको फार यूज करना होता है, जहाँ पे समय निश्चित हो वहाँ पे आपको से के लिए सिंस का यूज करना होता है। जैसे दो घंटे से कोई निश्चित समय नहीं है, दो घंटा सुबह का है, शाम का है, कल का है, परसों का, एक साल पहले का है, निश्चित नहीं है कि कब का दो घंटा है। आपको चौबीस घंटे में से कोई भी दो घंटा हो सकता है, लेकिन अगर हम कह दें कि दो बजे से, तो ये चौबीस घंटे में केवल दो ही बार होता है। एक रात को दो बजे, एक सुबह दो बजे हो जाएगा, यानी कि एक दोपहर में दो बजे होता है, एक हमारे फिर जो मध्यरात्रि के बाद में दो बजे होती है, ठीक है। तो यानी कि उसको हम सुबह ही मानते हैं दो बजे वाला। तो ये दोपहर का सुबह हो गया, फिर सुबह वाली सुबह के दो बजे हो गए। तो इस टाइप से जो जो चीज़ें आपको समय में निश्चित लगे और वहाँ पे से के लिए आपको फॉर सिंस का यूज करना होता है, और जो चीज़ें अनिश्चित लगे वहाँ पे आपको से के लिए फार का यूज करना होता है। तो वैसा ही आपको करना होता है और सभी के साथ आपको had plus not been going type की क्रिया लगानी है। किस टाइप से होते हैं सारा एग्जाम्पल यहाँ पे मैं आपको नीचे यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। हमारे पास जो यहाँ पे पहला एग्जाम्पल है वह है वह कब से पढ़ रहा था, ठीक है, वह कब से पढ़ रहा था। यहाँ पे आपको जो वाक्य में कब से दिख रहा है इस ये है पूरा इंट्रोगेटिव वर्ड, ठीक है। तो ये आपको बाहर निकाल देना है सबसे पहले। ये चीज़ें बहुत ही नॉर्मल, बहुत ही थोड़ी कम बताई जाती हैं, ज़्यादा लोग इसको कवर नहीं करते हैं। वो प्रश्नवाचक वाक्य वैसे what, when, where ये सब सारी चीज़ें कवर कर देते हैं, लेकिन इस टाइप से आप वाक्य में ध्यान रखिएगा, अगर वाक्य में कब से आ जाए तो आपको वहाँ पे से के लिए सिंस लगाना है और कब के साथ में सिंस व्हेन कर देना है, ठीक है ना। तो यानी कि सिंस और व्हेन यानी कि कब से, दोनों को आपको प्रश्नवाचक मान के बाहर निकाल देना है यहाँ पे, ठीक है। तो वह कब से पढ़ रहा है, यानी कि कब से पढ़ रहा है, जो कब से पढ़ रहा है वो यानी कब से वो पढ़ना स्टार्ट किया है, जब से भी वो पढ़ना स्टार्ट किया है वो निश्चित समय है, इसलिए यहाँ पे से के लिए सिंस आया हुआ है, ठीक है। बस यही बात है, यही पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। तो समय यहाँ पे निश्चित हो गया, तो यहाँ पे कब से के लिए सिंस व्हेन हो गया, तो since when had he been reading हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे जो हैड है यह यहाँ आ जाएगा। हैड अगर यहाँ पे आता है तो आपका जो अगर प्रश्नवाचक वाक्य पहले आता है तो उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगाई जाती है, उसके बाद आपको मेन वर्ब जो होती है और जो करता होता है आपका यहाँ पे चला जाता है। उसके बाद बीन, उसके बाद मैंने आपको बताया कि बीन के साथ गोइंग टाइप की क्रिया आपकी लगती है। अगर नॉट होता तो since when had he not been reading हो जाता, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे बीन के पहले ही आपको नॉट लगा देना होगा अगर यहाँ पे नकारात्मक वाक्य होता तो। यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि बीन के साथ ही हमेशा आईएनजी वाली क्रिया रहेगी, बीन और ये दोनों साथ में हमेशा जुड़े हुए रहते हैं। चलिए हमारे पास जो दूसरा एग्जाम्पल है, राजू यहाँ कितने बजे से खड़ा है। आपको ये समझना है कि कितने बजे से ये जो पूरा है ये क्या है, ये प्रश्नवाचक वाक्य है, ठीक है ना। तो यहाँ पे कर देंगे since what time, since what time. उसके बाद आपको मैंने बताया कि चाहे एक वचन हो या बहुवचन हो, आपको सब के साथ हैड का ही यूज करना है। यहाँ पे हैज़ वाला तो रोल है नहीं, क्योंकि past perfect continuous tense है, तो इसमें हैड टाइप की ही जो मुख्य क्रिया लगेगी। तो आपको एक वचन हो या बहुवचन हो, सबके साथ हैड का यूज करना है, ठीक है, हैड बीन गोइंग टाइप की क्रिया। तो राजू यहाँ कितने बजे से खड़ा था, तो since what time had Raju been standing here हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे है तीसरा एग्जाम्पल, तुम वहाँ कितनी देर से खड़े हो। ये जो कितनी देर से है वो अनिश्चित है, ठीक है ना, ये कोई निश्चित नहीं है। अगर कितने बजे से हम कह दें तो ये चीज़ तो निश्चित हो गई ना कि तुम वहाँ कितने बजे से खड़े हो, दो बजे से हो कि तीन बजे से हो कि बारह बजे से खड़े हो, कितने बजे से खड़े हो मुझे बताओ। अगर हम तुम आपको कह दें कि तुम वहाँ कितनी देर से खड़े हो तो तुम मुझे ये कहोगे कि दो घंटे से।
हम तीन घंटे से वहाँ पे खड़े हैं, लेकिन हमको ये तो तुमने नहीं बताया ना कि हम आ, कब खड़े थे, सुबह खड़े थे कि शाम खड़े थे। आपका पूछना भी पता नहीं कब का है कि आप शाम को पूछ रहे हैं उससे कि तुम वहाँ कितनी देर से खड़े हो, सुबह में आप पूछ रहे हैं कि तुम वहाँ कितनी देर से खड़े हो, रात में आप आप पूछ रहे हैं। आपका समय तो निश्चित है नहीं, तो यहाँ पे अनिश्चित समय है कितनी देर से, तो यहाँ पे आपके आपको क्या लगाना है, फॉर how long, ठीक है, तो फार लग जाएगा। और कितनी देर के लिए how long होता है, तो यहाँ पे फार how long का पूरा मतलब निकल के आ जाता है कितनी देर से। तो तुम वहाँ कितनी देर से खेल रहे हो, तो यहाँ पे for how long had you been playing there हो जाएगा, ठीक है। चलिए चौथा एग्जाम्पल हमारे पास जो है, ये आपको तो, तो चीज़ें समझ में आ ही रहे होंगे कि किस तरीके से हैड लगता है, यू फिर बीन फिर प्लेइंग there, ये तो आपको पता ही होगा, फिर भी मैं समझाता यहाँ पे चल रहा हूँ। चौथा एग्जाम्पल जो हमारे पास है, राधा उसे कितने महीनों से पढ़ा रही थी, तो कितने महीनों से, ठीक है, महीना कोई निश्चित तो है नहीं उसके, कितने महीनों से। जैसे मैं आपसे पूछूँ कि तुम उसे कितने महीनों से जानते हो, तो तुम मान लीजिए आप मुझे कह देंगे कि मैं उसे दो महीने से जानता हूँ, लेकिन आप उसे कब से जान रही हो तो क्लियर नहीं है ना, दो महीने से आप जान तो रहे हैं, ठीक है ना, आपको ये नहीं पता है कि आप कब से जान रहे हैं, ये पता है कि दो महीने से जान रहे हैं, लेकिन वो दो महीना कब का है आपका, आप उसे काफ़ी उस साल के दो महीने से या फिर कब से, ये क्लियर नहीं है, ठीक, यानी कि कुल मिला के ये चीज़ क्लियर नहीं है, आपका जो समय यहाँ पे निश्चित है नहीं, तो यहाँ पे फॉर how many months हो जाएगा, ठीक है। तो for how many months had Radha been teaching him, ठीक है ना। राधा उसे कितने महीनों से पढ़ा रही थी, for how many months had Radha been teaching him हो जाएगा। उसके बाद हमारे पास जो पांचवा एग्जाम्पल है वह है, वह तुम्हें दो घंटे से क्यों बुला रही थी, ठीक है। यहाँ पे वो आपको थोड़ा वाक्य में अच्छे तरीके से समझना चाहिए, तो आपको यहाँ पे मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि वह तुम्हें दो घंटे से क्यों बुला रही थी। आपको वाक्य में क्या देखना है कि दो घंटे से जो उसका बुलाना है वो निश्चित नहीं है, कब बुला रही थी हमें, सुबह शाम दोपहर, ठीक है, तो निश्चित है नहीं, तो यहाँ पे इसके लिए फार आएगा, यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा। तो दो घंटे से क्यों बुला रही थी, तो क्यों के लिए आपको पहले वाई लगा देना होगा, तो वाई हैड सी बीन, यहाँ पे आपको ये भी ध्यान रखना है कि जो बुला रही है वो स्त्री है, इसलिए यहाँ पे वह के लिए सी आया हुआ है, ठीक है। तो why had she been calling you for two hours हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि वाई के बाद तुरंत हैड आया, हैड आपकी जो हेल्पिंग वर्ब है वो आई, फिर आपका जो करता है यानी कि सी वो आया, उसके बाद been calling you for two hours हो जाएगा। छठा एग्जाम्पल हमारे पास है और ये लास्ट एग्जाम्पल है। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजिए, मैंने अभी तक आपसे कहा नहीं वीडियो लाइक करने के लिए, तो कर दीजिए वीडियो को लाइक। और लास्ट एग्जाम्पल मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, वे यहाँ जनवरी से क्यों आ रहे थे, तो why had they been coming here since January हो जाएगा। यहाँ पे जो जनवरी है वो निश्चित है, क्योंकि सिंस जनवरी यानी कि जनवरी से, ये तो निश्चित है ना कि आपका जनवरी जनवरी माह ही था, चाहे इस साल का हो चाहे दस साल पहले का हो, लेकिन ये तो निश्चित है कि जनवरी से तुम नहीं आ रहे थे। आप उससे कह देंगे ना कि तुम जनवरी से नहीं आ रहे थे, और वो निश्चित हो जाए कि हाँ मैं जनवरी से नहीं आ रहा था, ठीक है। तो इस टाइप से जो जनवरी है वो निश्चित है, इसलिए वे यहाँ जनवरी से क्यों नहीं आ रहे थे, तो why why had they not been coming here since January हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्यों आया, क्यों के लिए आपको वाई, फिर हैड आपकी हेल्पिंग वर्ब आ गई, फिर दे या ये वे के लिए आ गया, फिर been coming here since January हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी और पसंद भी आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करिए, और आपने अगर चैनल सब्सक्राइब किया है, बेल आइकन प्रेस नहीं किया है तो बेल आइकन प्रेस करिए और नोटिफिकेशन में आल सेलेक्ट करिए, तभी सारी नोटिफिकेशन हमको आपको मिलेगी और सारी वीडियोस को आप हमें रेगुलर, आप जो है रेगुलर वॉच कर पाएंगे, अच्छे तरीके से देख पाएंगे, समझ पाएंगे चीज़ों को। चलिए मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।